Hello guys, welcome back to our new video. And आज की ये वीडियो होने वाली है कि यदि आप Parrots ले रहे हो गाइज तो ये बातें आप लोगों को पता होनी चाहिए। सो, मैं कौन सी आप लोगों को बातें बताने वाला हूँ एंड आप लोग गौर से सुनिएगा एंड आप लोग अच्छे तरह से समझ जाइए, क्योंकि गाइज आप लोग एंड तक वीडियो पे बनो रह, बने रहोगे तो ही आप लोगों को पता चलेगा। एंड आप लोग आधा वीडियो स्किप कर करके देखेगा तो पूरा वीडियो में आप लोगों को मैंने क्या बताया आप लोगों को पता नहीं चलेगा। सो गाइज ये चार मिनट की वीडियो है एंड आप लोग यदि ये पूरा वीडियो देख लिए तो आप लोगों को सब पता चल जाएगा इन Parrots के बारे में। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड वीडियोस आप लोगों को मेरी पसंद आती हो दोस्तों तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करके मेरे चैनल को Subscribe कर दे ताकि आगे मैं ऐसी वीडियो पोस्ट करता रहूँ और आप सभी के पास मेरी वीडियोस पहुंचती रहे। एंड गाइस वीडियो के लास्ट में कमेंट भी कर दे कि वीडियो आप लोगों को कैसी लगी एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा Share भी करें ताकि आगे भी Parrots ओनर के पास ये वीडियो पहुँच सके।
सो गाइस, जो सबसे पहला पॉइंट है वो ये है कि इंडिया में इंडियन Parrots बैन है। तो आप यदि एक इंडियन Parrots ले रहे हो घर में तो आपको पता होना चाहिए कि ये Parrots इंडिया में बैन है। सो गाइस, आप यदि ले रहे हो तो अपना रिस्क में ले सकते हो। यदि मैं वीडियो डाल रहा हूँ, यदि आप मेरी वीडियोस देख के आप यदि Parrots परचेस करने का कोशिश कर रहे हो तो ये गलत है, क्योंकि गाइस मैं रख रहा हूँ तो मैं अपना रिस्क में रख रहा हूँ, तो मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग भी लो। तो जैसे कि मेरा काम है आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुंचाना एंड वीडियोस के सहायता से आप लोगों के पास इन्फॉर्मेशन देना, यही मेरा काम है। ना कि गाइज मैं बोल रहा हूँ कि आप लोग लो, क्योंकि जैसे कि सेलिंग बाइंग का मैंने बहुत सारे वीडियो डाला है तो बट मैंने ये भी नहीं बोला है कि आप लोग लो, कि मैंने बोला है कि आप लोग यदि ले रहे हो, यदि आप लोग लेना चाहते हो तो अपना रिस्क में ले सकते हो। सो गाइज आप लोग यदि चाहते हो आपके घर में यदि Parrots है, यदि कुछ भी, तो आप लोग अपना मतलब जो वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट यदि आसपास फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से बात करके आप भी रख सकते हो, यदि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम आगे जाके नहीं चाहिए तो। तो आप लोग को यदि ऐसा यदि करना है तो आप लोग कर सकते हो एंड आगे जाके आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो गाइज सबसे पहला पॉइंट ये है। एंड गाइज सेकंड, जो आप लोग यदि parrot ले लिए हो और आप यदि Parrots के बारे में आप लोगों को कुछ भी पता नहीं है तो आप लोगों को पहले पता कर लेना है कि Parrots का क्या डाइट है, Parrots क्या खाते हैं। यदि आप घर में ले आए हो और सेरेलेक्स खिला रहे हो, आप जो मन से तो खिला रहे हो और उसके बाद आपका बर्ड्स मर जाता है, तो इससे भी क्या होता है कि Parrots का इसी चलती बैन हुआ है, मतलब जैसे कि तादाद इसका धीरे धीरे कम होने लगा था। तो इंडिया गवर्नमेंट में ये देख के, मतलब इंडियन गवर्नमेंट में ये सब देखा एंड आप लोगों को पता ही होगा कि ये Parrots इंडिया में कब से बैन है, तो उस समय से लेकर अभी तक ये Parrots इंडिया में बैन है। तो आप लोग यदि ले रहे हो तो इसका पूरा डाइट एंड पूरा पूरा इन्फॉर्मेशन आप लोगों को पहले जान लेना है और उसके बाद ही एक parrot घर में लाना है, क्योंकि आप लोगों को पता नहीं होगा कि इन लोग का क्या डाइट है, इन लोग को कैसे रखते हैं, इन लोग को क्या देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए। और आप एक घर में अपना Parrots ले आए हो एंड उसके बाद उसको गलत डाइट दे रहे हो तो वो अपना पूरा लाइफ स्पेन भी नहीं जी पाता है एंड उसके बाद वो मर जाता है। सो गाइज आप लोग बिल्कुल ऐसा ना करें। एंड आप लोगों को यदि लाना है Parrots घर में ले आए हो तो पूरा आप लोग उसका केयर करें। एंड मैं यही बोलूँगा आप लोगों को। थर्ड गाइज कि आप लोग यदि ले ले आप लोग यदि ले रहे हो parrot तो आप लोग प्लीज़ से पिंजड़ा में, छोटा सा एक पिंजड़ा में ना रखें, क्योंकि छोटा सा पिंजड़ा में उनका ज़िंदगी पूरा का पूरा कट जाता है। मैंने बहुत सारे घरों में देखा है, बहुत सारे वीडियोज़ में देखा है कि एक छोटा सा पिंजड़ा में उसको रख रहे हैं और उसी से उसकी डेथ भी हो जाती है। सो गाइज मैंने आप लोगों को आई होप सो ये सब जो चीज़ आप लोगों को बताई सो आप लोगों को पूरा तरह से समझ में आ गया होगा। एंड मेरी वीडियो से आप लोगों को कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज़ आप लोग कमेंट में बताएं, और आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप लोग बेझिझक मुझे बता सकते हो, क्योंकि आप लोग यदि बताओगे नहीं तो मैं अपना गलती सुधार भी नहीं सकूंगा। सो गाइज आई होप सो ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। एंड चलिए तो हम लोग मिलते हैं किसी नए वीडियो पे। एंड गाइज टेक केयर, अपने Parrots का भी आप लोग केयर करें एंड अपना भी केयर करें। So guys take care and bye bye, मिलते हैं अगले वीडियो पे।